हेलो वीरम दोस्तों, नमस्कार, गुड इवनिंग। दोस्तों यहाँ पर सिंचाई मंत्री के आवास पर जिस जिस दिन यहाँ पर ये ज्ञापन दिया गया था ट्यूबवेल ऑपरेटर भर्ती को लेकर के, उस दिन से लेकर दोस्तों यहाँ पर लगातार यहाँ पर जो उनसे मीटअप है और ज्ञापन है, मुख्यमंत्री के यहाँ भी ज्ञापन दिया गया और इसके साथ साथ यहाँ पर सोशल मीडिया में ट्विटर कैंपेन चलाया गया और बहुत सारे विधायक सो विधायकों को, विधायक बहुत सारे सांसद को जो है ज्ञापन दिया गया ताकि हमारी और ये आईएएस ऑफिसर जिला जिला अधिकारी को, ताकि वहाँ तक बात पहुँच सके शासन स्तर तक कि भर्ती निकाली जाए। लाखों पदों पर जो है वैकेंसी सभी वैकेंट है, खाली है, लेकिन गवर्नमेंट जो है इधर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही है बच्चों के ऊपर। और आप देख रहे हैं यहाँ पर कि आईटीआई के छात्रों के लिए कितनी वैकेंसी जा रही है निकल करके, आप लोग के सामने सब कुछ प्रमाणित है, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ। दोस्तों अप्रेंटिसशिप के अलावा कुछ वैकेंसीज कहीं देखने को नहीं मिल रही है, वो भी अप्रेंटिसशिप करो यार तो सबसे बड़ी शर्म की बात यह है उसमें मेरिट बना दी जा रही है, ठीक है, जिसकी हाई मेरिट है, चार सौ पाँच सौ सीट है, भर रहे हैं दो लाख, तीन लाख, दस लाख, अब उसमें से गिने चुने लोगों का हो रहा है। तो एटलीस्ट गवर्नमेंट को ऐसा करना चाहिए कि अप्रेंटिसशिप अनलिमिटेड सीट कर देनी चाहिए, जहाँ जहाँ भी ऑल ओवर इंडिया अगर वहाँ पर अगर सीट खाली है तो आराम से इजीली एडमिट ले सकता है, वो एडमिशन ले सकता है एक साल के अप्रेंटिस करके। तो इससे क्या होगा, उसके पास सर्टिफिकेट भी हो जाएगा और एक साल तक उसको कुछ स्टाइपेंड नहीं मिल जाएगा, जैसा कि कांग्रेस सरकार ने सोचा था, राहुल गांधी जी ने, बट ऐसा होने हो नहीं रहा है। और इसको देखते हुए यहाँ पर अभ्यर्थियों में काफ़ी आक्रोश है। छः हज़ार चार सौ चार ट्यूबवेल ऑपरेटर का जो पद था उसको विज्ञापित करने का जो मुद्दा उठाया था, ये मुद्दा अभी तक बरकरार है और लगातार ये कोशिश जारी है कि जो ट्यूबवेल ऑपरेटर के छः हज़ार पद है वो आ जाए। बहुत सारे आईटीआई के छात्रों का, इनमें IT बच्चों का जो है कल्याण हो जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पर जो टीजी टू का टेक्नीशियन का पोस्ट का जो बात मैं कर रहा हूँ, इसको लेकर भी काफ़ी आक्रोश है। कुल मिलाकर के आप ये कहेंगे ऊर्जा विभाग में आईटीआई, इलेक्ट्रीशियन, पीटर जितने भी हैं, इन सभी के साथ बहुत ही शोषण हो रहा है। भर्ती के नाम पे कुछ भी नहीं, जीरो है। गवर्नमेंट जो है बैक टू बैक गवर्नमेंट अपनी बना रही है वादे करके, लेकिन यहाँ पर भर्ती बिल्कुल भर्ती का लेवल जीरो स्तर पर है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं बात करूँगा कि कुछ आ, कुछ दिन पहले यहाँ पर जो चार हज़ार एक सौ दो पद थे लाइनमैन की, उसकी भी बात की जा रही थी कि ये भर्ती अचानक आई और निकाल कैंसिल कर दिया गया, उसको बहाल कराने के लिए करके। और ये जो छः हज़ार चार सौ पद हैं, चार सौ चार पद हैं ट्यूबवेल ऑपरेटर का, इसको लेकर के, इनको लेकर लगभग ये दस हज़ार पद हो जाते हैं और इन दोनों में फीटर और आई टी आई वाले दोनों को हो जाएगा। तो एटलीस्ट गवर्नमेंट को इतना कर देना चाहिए ताकि सबका जो इच्छा है पूरी भी हो जाए और कोई ये कहने को ना मिले कि वैकेंसीज नहीं निकाली गई। तकनीशियन के पद भी निकलने वाले हैं अक्टूबर तक, इसके पहले मुश्किल है। और UPRVUNL में यहाँ पर आ सकता है जल्दी, क्योंकि इसके लिए जो है बात चल रही थी पहले से ही और इसके लिए बताया भी गया था कि यहाँ पर इसकी जो है भर्ती आ सकती है। तो इसके लिए एक आध महीने का वेट कर सकते हो आप लोग। एक महीने के अंदर ये जो UPRVUNL है इसमें TG2 का पद आ सकता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर ITI के छात्रों के छात्रों के साथ जिस तरह से ये शोषण हो रहा है, अत्याचार बिल्कुल भी अक्षम्य है, निंदनीय है, ऐसा नहीं होना चाहिए। गवर्नमेंट को सोचना चाहिए कि इस तरह से जो बच्चों के साथ हो रहा है धोखाधड़ी, पढ़ पढ़ के दोस्तों आप लोग देख ही रहे हैं कि यहाँ पर सब लोग बस प्रिपरेशन कर रहे हैं, तैयारी, और तैयारी करते करते उम्र निकल जा रही है। बट ऐसा नहीं करना चाहिए, जितना जल्द से जल्द हो सके वैकेंसीज को आउट करनी चाहिए।